सो हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी लोग? गाइस मेरी आवाज आ रही है? बिल्कुल आ रही होगी। बाल को मैंने एक पोल किया था, उस पोल में कम से कम 4000 लोगों ने जो है वोट करके ये बोला है कि भैया full flamingo की वन शॉट ले दो। तो भैया ये आ चुकी है आप लोगों के सामने full flamingo in one shot. आइए बिना टाइम वेस्ट करे स्टार्ट करते हैं। ये सारी की सारी flamingo की वन शॉट मैंने अपनी एग्जाम 24 नाम की बुक से लिया है। आप इसको बाय कर सकते हो, ये अमेज़न पे अवेलेबल है। इसके साथ साथ इसमें क्वेश्चन आंसर्स है, सैंपल पेपर है, राइटिंग सेक्शन है और न जाने बहुत सारी चीजें हैं, तो जाइए इसे बाय कीजिएगा। अब देखिए यार, one shot flamingo, full flamingo in one shot, इसकी वीडियो बहुत लंबी होने वाली है, बिल्कुल नहीं टेंशन ना लो। जो बाकी सब जगहों पे है वो यहाँ नहीं मिलेगा, यहाँ पे आपको अच्छी चीज मिलेगी। शॉर्ट में, वन शॉट में, मुश्किल से मुश्किल 20-25 मिनट में हम सारा का सारा flamingo कर लेंगे विथ नोट्स। जी हाँ, बिल्कुल सही सुना आपने, विथ नोट्स पीडीएफ। आइए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला चैप्टर जो है द लास्ट लेसन। तो ये जो मेरी हेडलाइंस है, अब मेरी बात ध्यान सुनिएगा, ये आपकी क्या हेल्प करने वाली है, हमें इसे करना कैसे है। नो डाउट ये आपको पढ़ना है, ये आपको पढ़ना है, ये आपकी समरी का काम करेंगी, ये आपके क्वेश्चन आंसर का काम करेगी और ये आपको पूरा चैप्टर एक बार में रिवाइज करा देगी। इसका एक बार आप क्वेश्चंस पढ़ लोगे, क्वेश्चन आंसर्स कर लोगे, एक बार बस नॉर्मली पढ़ भी लोगे, फिर भी आप कर लोगे। आइए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले रनिंग लेट एंड वरीड। जो फ्रेंच था वो लेट हो रहा था और वरीड था। देखते हैं क्या चीज है। French get a late start to school. French जो था बड़ा लेट स्टार्ट हुआ स्कूल के लिए। And worried about facing questions from his teacher. और परेशान था वो कि जो टीचर है वो सवाल पूछेगा किसके ऊपर, पार्टिसिपल्स के ऊपर। M Hamel about something he doesn't understand. M Hamel एक ऐसा बंदा है जिसके बारे में मतलब मैं कुछ समझ नहीं पाता यार। He was a cranky nature, बड़ा क्रैकी नेचर का था वो। Despite wanted to play outside, भैया वो बाहर टाइम स्पेंड करना चाह रहा था, सोचा था मैं बंक कर लूं कि भैया मैं मार्चिंग देख लूंगा या चिड़ियों का चहचहाना सुन लूंगा। उस सब के बावजूद, डिस्पाइट उन सब के बावजूद क्या किया, French decide to go to school, कि स्कूल ही चल लेते हैं यार। क्यों? Because he is scared of getting in trouble, कहीं और परेशान ना हो जाऊं। ठीक है जी, ये उसका स्टार्टिंग था कि स्कूल जाऊं ना जाऊं, फाइनली वो चला जाते हैं, देखा जाएगा जो होगा। लेकिन जैसे ही जाता है तो स्ट्रेंज क्वाइटनेस है स्कूल, स्कूल में काफी ज्यादा क्वाइटनेस मिल जाती है। When French arrive everything is strangely quiet. जब फ्रेंच वहां पहुंचता है तो देखते हैं सब कुछ बहुत ज्यादा क्वाइट है। Normally there is a lots of noise, अक्सर वहां पे बहुत ज्यादा आवाज होती, आवाज होती है, बट टुडे इट्स काम, पर आज सब कुछ शांत है। His teacher M Hamel seem serious, उसके टीचर है बड़े सीरियस दिखाई दे रहे हैं। एंड फ्रेंच फील कंफ्यूज, और फ्रेंच को बड़ा कंफ्यूज फील हो रहा है अबाउट व्हाट हैपनिंग, क्या हो रहा है। एक और पॉइंट बोलूं तो senior villagers also present in the class, गांव के कुछ विलेजर्स के लोग भी आए हुए थे, सीनियर विलेजर्स। ठीक है जी, तो बड़ा स्ट्रेंज जगह थी वहां पे, स्ट्रेंज माहौल था वहां पे। आइए देखते हैं सरप्राइज अनाउंसमेंट। तभी टीचर जो एक सरप्राइज अनाउंसमेंट करता है, क्या करता है, French is shocked when M Hamel says this is the last French lesson.
भैया बिल्कुल सॉफ्ट हो जाते हैं सुन के कि ये आखिरी फ्रेंच लेसन है। द गवर्नमेंट, गवर्नमेंट किसका? German. The order has come from Berlin. अगर मैं आपको एनसीईआरटी लाइन बताऊं तो क्या बोलता है? The order has come from Berlin that only German will be taught in the school of Alsace and Lorraine instead of French. तो भैया आपसे सिर्फ जर्मनी पढ़ाई जाएगी। तो गॉड क्या आता है? The order, the government order that they only teach German in their region. कि भैया हमारे मोहल्ले में क्या नाम है जगह का? एल्सेस एंड लोरेन। इस जगहों पे सिर्फ क्या पढ़ाई जाएगी? जर्मन पढ़ाई जाएगी। फ्रेंच फील सैड, फ्रेंच को बुरा लगता है। And wishes he had pain, uh, paid more attention in class. उसको लगता है क्यों मैंने भैया क्लास में ज्यादा अटेंशन नहीं दिया। ये एनसीईआरटी की लाइन है। The book which seems burden now seems like old friend. जो किताबें कल तक बर्डन लग रही थी आज मुझे मेरी दोस्त लग रही हैं। आगे बढ़ते हैं बाल को। ही थिंकिंग अबाउट मिस्टेक। अब वो अपनी मिस्टेक के बारे में सोचता है, देखते हैं कौन। ही थिंकिंग अबाउट मिस्टेक्स, मिस्टेक्स के बारे में सोचा जाता है, देखते हैं कौन सोचता है। M Hamel talks about now people in their area don't take learning seriously. M Hamel बताते हैं कि हमारे आसपास के एरिया में पढ़ाई को ज्यादा सीरियसली नहीं लेते। देखो 1870 की कहानी है ये, उस समय एजुकेशन इतना हाइप पे नहीं था, तो लोग एजुकेशन को बहुत सीरियसली नहीं लेते। इवन वो बोलता है कि, uh, they send their childrens to farm for earning extra money. वो बच्चों को भेज देते हैं फार्म में एक्स्ट्रा पैसा कमाने के लिए। आगे he admits he is only to blame for not being strict enough. अब वो अपने आप को भी कहता है कि भैया मैं भी जो है बहुत ज्यादा स्ट्रिक्ट रहा नहीं, मैंने भी जो है अपने पर्सनल टास्क के लिए बच्चों को पौधों में पानी डालने के लिए भेज दिया, तो मैं भी, मैं भी स्ट्रिक्ट नहीं हूँ। He says it's important value their language. वो बोलता है कि भैया अपनी लैंग्वेज की वैल्यू करना बहुत जरूरी है। तो एम एम एल एक लैंग्वेज एक स्टेटमेंट बोलता है क्या, this is the most beautiful and logical language. ये बहुत ही ब्यूटीफुल, बहुत ही लॉजिकल लैंग्वेज है। इवन वो भी एक, एक और चीज बोलता है कि language is a key of any prison. Language जो है किसी भी जेल का एक चाबी है, तो वाली बात कहता है ये। आगे the final lesson, even though everyone feel sad, हर कोई परेशान है कि यार लास्ट फ्रेंच लेसन है, लास्ट फ्रेंच लेसन है। M M L teach, M M L पढ़ाता है the last French lesson patiently, उसी तरीके से उसी शांत स्वभाव से जो है वो उसको पढ़ाता है। फ्रेंच रियलाइज, फ्रेंच को रियलाइज होता है he should have listen more in class because M M L is a great teacher, कि उसको बहुत ज्यादा सुनना चाहिए था और क्लास में, क्योंकि एम एम एल बहुत ही बेहतरीन टीचर है और मैंने क्यों अपना टाइम जो है फालतू चीजों में वेस्ट किया instead of learning his own language, अपनी खुद की लैंग्वेज नहीं पढ़ी मैंने। आखिरी में saying good bye, at the end M Hamel से good bye with a big message. वो बिग मैसेज क्या था बाल को? वो था वी वाला फ्रांस। क्या बोलता है वो? वी वाला फ्रांस। तो भैया एम एम एल जो है ब्लैक बोर्ड पे लिख देता है वी वाला फ्रांस, लॉन्ग लिव फ्रांस, एक बड़ा मैसेज करता है on board. Everyone feel emotion, हर कोई इमोशनल फील हो जाता है। And it's sorry and it it's a sad but important moment. ये सैड था और एक इंपॉर्टेंट मोमेंट था, क्या? Because this the last French lesson. Is that clear?
पेपर में से क्या आने वाला है? अगर हम आपको चैप्टर करा रहे हैं तो हमें आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी बताने चाहिए। ये चैप्टर ये हो गया, दूसरा स्टार्ट हो जाएगा। तो अगर मैं बताऊँ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इसमें से, तो सबसे पहले वही question, why French was afraid of going to school that day. French क्यों डर रहा था उस दिन स्कूल जाने से, पहला पॉइंट। दूसरा point, what is bulletin board, bulletin board क्या है, तो all bad news were put on the bulletin board. इसके अलावा what unusual things notice French, French ने क्या अनयूजुअल चीज नोटिस की वो सब बताना है, ठीक है। What is the order, order क्या था। उसके बाद, uh, what is M Hamel said about the language, is the most beautiful and logical language and it is a key of any prison. ये सारी बातें करनी है और चैप्टर खत्म हो जाएगा। आई होप आपको बहुत जल्दी ये चैप्टर समझ में आ गया होगा। और वंस अगेन इसके क्वेश्चन आंसर्स कहाँ मिलेंगे आपको, एग्जाम 24 पे, और ये पीडीएफ आपको मिल जाएगी हमारे टेलीग्राम पे। कहाँ मिल जाएगी जी, टेलीग्राम पे, नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है, जाके ले लीजिएगा। लॉस्ट स्प्रिंग की बात करें बालको, लॉस्ट स्प्रिंग दो पार्ट्स में डिवाइड है। पहले पार्ट का नाम है sometime I find rupee in a garbage, और दूसरे पार्ट का नाम है I want to drive a car. आइए बात करते हैं पहले पार्ट की। Meeting Saheb every morning. Every day the author, author कौन है, अनीस जंग। तो every day the author sees Saheb and his friends searching the trash in the neighbourhood. कि हर दिन ऑथर जो है अनीस जंग देखती है साहिब को और उसके दोस्तों को जो ढूंढ रहे हैं ट्रैश, कूड़े में से, गार्बेज में से, trash in the sense garbage, ठीक है, इन द नेबरहुड, पड़ोस में ही। आगे साहिब फ्रॉम बांग्लादेश, साहिब बांग्लादेश से आया था, hope to find valuable things in the garbage to make his life better. वो सोचता है कि मुझे कुछ अच्छी चीजें मिल जाएं। आपको पता होगा Saheb come from Bangladesh in the year of 1970, Saheb parents, Saheb के मम्मी पापा आए थे बांग्लादेश से इन द ईयर ऑफ 1971। इसके साथ साथ साहेब का मतलब होता है lord of universe, Saheb name and poor reality. Saheb names means lord of universe, Saheb का मतलब होता है lord of universe, but his life is tough, उसका लाइफ टफ है और पुअर है वो। He and his friends wander without shoes, उसके वेंडर नसल घूमना कि वो और उसके फ्रेंड घूमते हैं बिना जूतों के, looking for things they can use from the trash, और वो चीजें ढूंढते हैं ट्रैश में से। एक लाइन है जो आपको यूज करनी है कि for garbage is a wrapped in wonder. क्या बोला मैंने, garbage is a wrapped in wonder. Garbage जो है एक माया जाल है, किसके लिए, फॉर चिल्ड्रंस, बच्चों के लिए माया जाल है। क्यों, कई बार उनको और उम्मीद हो जाती है कि मुझे कुछ चांदी के सिक्के मिल जाएंगे, मुझे कुछ पैसे मिल जाएंगे। तो for childrens garbage is a wrapped in wonder. तो वही कहना चाह रहा है क्या, कि वो ढूंढते हैं कुछ वैल्यूएबल थिंग्स उस कूड़े में से। आगे being poor and barefoot, the author notice that kids like Saheb, कि भैया ऑथर ये नोटिस करता है कि साहिब जैसे बच्चे ऑफन अक्सर walk barefoot, barefoot in the sense नंगे पांव, अक्सर जो है वो नंगे पांव घूमते रहते हैं। आगे unlike a boy from Udupi, जैसे एक उडुपी का एक लड़का था, कहानी बताती है वो, जैसे उडुपी का एक लड़का था जो प्रे करता था शूज के लिए और बाद में उसे जूते मिल जाते हैं। पर इन लोगों को डिस्पाइट प्रोग्रेसिव एज वेल, या एज वेल जहां पे हर जगह प्रोग्रेसिव हो जाता है, अगर आपके पास आज कुछ नहीं है तो कल हो सकता है कुछ हो।
लेकिन किड्स लाइक साहिब, साहिब जैसे बच्चे स्टे बेयरफुट एंड पुअर, वो हमेशा जो है नंगे पांव ही रहेंगे और हमेशा गरीब रहेंगे। तो उदीपी की कहानी में एक बच्चा जूते मांगता है, उसे बाद में मिल जाता है, लेकिन इन जैसे बच्चों के लिए कोई भविष्य नहीं है। ये पहले भी गरीब थे, अभी भी गरीब है, ये ऐसा एनीस जंग कह रही है। आगे Seemapuri where rag pickers live, Seemapuri जहां पर रैग पिकर्स रहते हैं। The author learn about Seemapuri, author जब सीमापुरी के बारे में बात करता है, where many poor families like Sahib lives, बहुत सारी पुअर फैमिली रहती है साहिब जैसी। They survive by picking through garbage, वो जीते हैं सिर्फ कूड़ा उठा, उठा के। Even though they have tough lives of makeshift homes, in the sense makeshift का मतलब क्या होता है? मेक शिफ्ट का मतलब है ट्रांजिट, कि आज यहाँ तो कल वहां, कल वहां तो परसों वहां, खाना बदोश घर, कि वो उनकी लाइफ जो है बहुत टफ है। वो एक मेक शिफ्ट होम में रहते हैं कि आज खाना मिल गया तो यहाँ, कल मिल जाएगा तो वहां। तो एक लाइन बोलता हूँ जो एनसीईआरटी की है, the group of women says they pitch their tents where they find food. I repeated, repeated यार पीछे करके देख लेना, ठीक है। तो हम अपने वहां तंबू गाड़ लेते हैं जहां पे हमें खाना मिलता है। तो they pitch their tent tents where they find food. मैंने आपको बताया for childrens it's a wrapped in wonder and for adults it's a means of survival. बच्चों के लिए माया जाल है और बड़ों के लिए ये जिंदगी जीने का साधन है। आगे बढ़ते हैं भैया, गार्बेज इंपॉर्टेंट फॉर सर्वाइवल, जो मैंने बोला था वही आ गया। क्या? For families like Sahib, Sahib जैसी family, garbage is like treasure. Garbage क्या है? खजाना है। बिकॉज वो बोलती है, ऑथर बोलती है, garbage is a gold, garbage एक सोना है फॉर देम, इन लोगों के लिए। आगे इट हेल्प्स देम सर्वाइव, उनकी हेल्प करता है जीवन जीने में। समटाइम्स दे फाइंड मनी, कई बार उनको पैसे मिल जाते हैं, वैल्यूएबल थिंग्स मिल जाती है इन द ट्रैश, उस गार्बेज से, which is a big deal for them, उनके लिए काफी ज्यादा डील हो जाती है। तो मैंने क्या बोला था अभी, क्या है garbage? Is a wrapped in wonder. जी हाँ, garbage is a wrapped in wonder, ठीक है जी। अब साहेब रेयर्स एनकाउंटर, साहेब कभी-कभी मिलता है एंड नाइस थिंग्स, एक अच्छी चीजों के साथ। देखते हैं क्या चीज है वो। Saheb sometimes find nice things, Saheb को कई बार जो है कुछ अच्छी चीजें मिल जाती हैं, जैसे टेनिस का शूज हो जाए, एंड गेट अ जॉब, उसे एक जॉब मिल जाती है। उसको जॉब मिलती है टी स्टॉल पे, जिसमें वो आठ सौ रुपये महीने का और दिन का खाना मिलता है उसे, तो उसे एक जॉब मिल जाती है at a tea stall. But these new things, पर ये नई चीजें ऑल्सो कम विथ चैलेंजेस, कुछ ना कुछ चैलेंज लेके आती हैं, and make a life, his life harder in some ways, some ways sorry, और कई बार इसकी जिंदगी को और खराब कर देती है। दिस समरी अब खत्म हो गया। अब यहीं पे थोड़ी सी बात कर लेते हैं, क्या एक लाइन है एनसीईआरटी की कि the sorry the tea canisters much heavier than this plastic bag which he would carry so lightly over his shoulder. कि भैया स्टील का कैनिस्टर ज्यादा भारी है उस प्लास्टिक बैग से जो काफी आसानी से उठा लिया करता था, because steel canister belong to the owner of tea, ठीक है, टी शॉप। तो जो स्टील कैनिस्टर है वो ऑनर से बिलोंग करता है, and the life under the owner is no life of happiness. तो किसी के अंडर काम करना हैप्पीनेस की लाइफ नहीं है। तो Saheb lost his carefree look, Saheb जो अपनी केयरफ्री लुक खो चुका है। जो मैं बोल रहा हूं इसको 0.5 पे लगा के सुन के लिख भी लेना, इंपॉर्टेंट लाइनें होती हैं ये।
यहाँ भी वही है, यहाँ इसको और शॉर्ट कर रखा है क्योंकि वन शॉट में बनाना था मुझे। ठीक है जी, समराइज करते हैं। Summary shows how Saheb life changes from searching trash to experience little bites of luxury. कैसे उसकी जो लाइफ है वो चेंज हो चुकी है गार्बेज से एक छोटी सी अच्छी सी लाइफ में। अच्छी लाइफ इन सेंस, अब पहले कूड़ा बिनता था, अब चाय की दुकान पे काम करता है। While still facing the hardship of poverty, पर स्टिल अभी भी वो क्या फेस कर रहा है, गरीबी का ही सामना कर रहा है। Is that clear? I hope आपको क्लियर होगा। अगर मैं बात करूं पार्ट वन से क्या आता है, सबसे पहले life of Sahib Alam, life of rag pickers, ये आता ही आता है। दूसरा living in Seemapuri means rag picking, अगर सीमापुरी में रहना है तो आपको रैग पिकिंग करनी पड़ेगी, ये आता है आपका दूसरा क्वेश्चन। उसके बाद बेयरफुट का तीसरा क्वेश्चन आ जाता है। तो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है living condition, living condition of Seemapuri, Seemapuri में रहने लोगों की लिविंग कंडीशन बतानी होती है। तो ये सब चीजें आपके क्वेश्चन में आती है, सो याद कीजिएगा। आइए बात करते हैं पार्ट टू का। लॉस्ट स्प्रिंग पार्ट टू क्या है? I want to drive a car. हाँ जी, मुकेश ड्रीम इन फिरोजाबाद, मुकेश का ड्रीम देखते हैं। In Firozabad the author meets Mukesh, Firozabad में ऑथर मुकेश से मिलता है, whose dreams of becoming a motor mechanic, जिसकी इच्छा है कि वो एक मोटर मैकेनिक बनेगा, and wish to be independent, और आजाद रहेगा। हाउएवर इन अ टाउन, ये टाउन ऐसा है जहां पे बैंगल मेकिंग इज सेंटर्ड है। आगे Mukesh dream seems distant amidst the poverty and tradition, कि भैया जो उसका सपना है वो एक तरीके से धुंधला है। सपना कैसा है उसका, एक धुंधला है, खोया हुआ है इस गरीबी और ट्रेडिशन के बीच में। क्या आप गरीब हो और आप कह रहे हो मैं मुकेश अंबानी से बड़ा बनूंगा, तो कहीं ना कहीं इस गरीबी में वो धुंधला दिख रहा है आपको। आगे child labour and poverty, the bangle making industries Firozabad relies on child labour, कि जो बैंगल मेकिंग है वो चाइल्ड लेबर पर बेस्ड हो रही है। आगे despite it being illegal and harmful, ये जानते हुए भी कि ये इनलीगल है और हार्मफुल है चिल्ड्रंस हेल्थ के लिए, फिर भी बहुत ज्यादा बच्चे इस पे काम करते हैं। आगे Mukesh proudly mention his family struggle, Mukesh बड़े प्राउडली बताता है अपनी फैमिली का स्ट्रगल, इंक्लूडिंग हिज फादर, अपने फादर का ब्लाइंडनेस, कि मेरे पापा कैसे अंधे हो गए, from working in the glass bangle, glass bangle में काम करके। तो मैं आपको एक चीज बता दूं, पेपर में एक क्वेश्चन आता है, mention the hazards of making bangles, bangles बनाने में क्या-क्या नुकसान आता है। तो मैं अगर बोलूं, इसका आंसर बोलूं आप लोगों को, तो making bangles is full of health hazards, ठीक है। They live in a dingy cell, they work with high temperature and dust of polish with high temperature, losing their eyesight. They work for a whole day but enough meal to eat, ठीक। तो ये सारी बातें आपको लिखनी है इनकी लिविंग कंडीशन में। आगे, and what is Firozabad famous for? तो Firozabad famous for bangle making. Caste and destiny, Mukesh family, अब यहाँ पे एंट्रेंच मतलब होता है deep, deep in the sense उनका जड़, मैं एक वो चीज बोलता हूँ ईयर मार्क, ठीक है, कस्टम, तो वो सब चीजें हैं। तो मुकेश की फैमिली जो है बैंगल मेकिंग कास्ट में डीप इन द सेंस पैदा हुई है।
Faces generation poverty, generational poverty, सदियों से गरीब है ये लोग। मुकेश ग्रैंडमदर बिलीव्स, मुकेश की ग्रैंडमदर ये विश्वास करती है देयर फेट इज प्रीडिटरमाइंड, कि ये हमारा कर्मा है। ये लाइन भी दे रखी है, इट इज अवर कर्मा। आगे despite the hardship they endure, in the sense, in the sense वही चीज, मुश्किलों से भरा हुआ, कठिनाइयों से भरा हुआ, तो ये सब चीजों का सामना कर रहे हैं वो लोग, किन सब चीजों का, इन हार्डशिप का, ठीक है जी। तो ये मुकेश की फैमिली की बात कर रहे हैं। आगे एक्सप्लोटेशन एंड होपलेसनेस, बहुत ज्यादा एक्सप्लोटेशन हो रहा है, इनका शोषण हो रहा है, बहुत ज्यादा उम्मीदें भी नहीं है इनके पास। क्या है, the author observes the cycle of exploitation. इसको क्या वर्ड यूज कर रखा है ऑथर ने, इसको यूज कर रखा है वीसीएस सर्कल। क्या यूज कर रखा है, vicious circle. Vicious circle means circle of साहूकार, मिडलमैन, ब्रोकर्स, जो इनको पुश करते हैं बैंगल मेकिंग में, पुश करते हैं पॉवर्टी में ही, कुछ और करने नहीं देते। Where families like Mukesh are trapped in poverty, फंसे हुए पॉवर्टी में, while other profit from their labor, और बाकी लोग इनकी मजदूरी से फायदा उठा रहे हैं। Despite attempts to organize, organize होने के बावजूद they face oppression and lack leadership, कि भैया इनके पास ऑपरेशन की कमी, इन द सेंस इनको दबाया जा रहा है, उनके पास लीडरशिप की कमी है। तो ये सब क्या है, ये अगर मैं बात करूं तो ये है सॉरी, ये है आपका वीसीएस सर्कल। क्या है जी, वीसीएस सर्कल की बात हो रही है यहाँ पे, याद रखिएगा, ठीक है। वीसीएस सर्कल ऑफ साहूकार, मिडलमैन एंड पुलिसमैन। आगे अब इन सब जगहों के बीच में एक मुकेश निकल के आता है जिसकी इच्छाएं, जिसकी उम्मीदें कुछ अलग होती हैं। क्या है भैया, Mukesh hope and daring amidst despair, इन सब चीजों के बावजूद। इसका मतलब क्या है कि इन सब कठिनाइयों के बावजूद, इन सब कठिनाइयों के बावजूद या इन सब कठिनाइयों में Mukesh stands out with the hope. Mukesh एक होप के साथ खड़ा है and determination to become a motor mechanic, और उसकी इच्छा है क्या कि वो एक मोटर मैकेनिक बने। Unlike other resign to their faith, बाकी लोग तो भैया सो-, सोच चुके हैं कि भैया हम तो यही इसी फेथ में हैं, पर वो चाहता है कि मैं मोटर मैकेनिक बनूंगा। Mukesh dare to dream, Mukesh ये हिम्मत कर रहा है सपने देखने की, एंड परस्यू हिज एस्पिरेशन, और अपने एस्पिरेशन को कामिल, काबिल करने के लिए या उसको मनाने के लिए या उसको कम करने के लिए वो लगा हुआ है। आगे offering to ray of hope, ये भैया कहीं ना कहीं एक होप दिखा रहा है किसमें, इन सब बेकार सी चीजों में, तो इन सब एडवर्सली चीजों में एक आशा की किरण नजर आ रही है मुकेश के एटीट्यूड से। आगे dreaming and reality, Mukesh dreams to becoming a motor mechanic, Mukesh का ये सपना कि वो मोटर मैकेनिक बनेगा सिंबलाइज होप इन फिरोजाबाद। ये फिरोजाबाद में कहीं ना कहीं एक होप लेके आ रहा है, where few dares to dream, जहां पे कुछ लोग ड्रीम करते हैं बियॉन्ड देयर सर्कमस्टांसेस, अपने एरिया को अपने सर्कमस्टांसेस को छोड़ के। डिस्पाइट लिमिटेशन, लिमिटेशंस के बावजूद Mukesh ambitious signify a departure from the accept fate of this community, कि भैया इन सब मुश्किलों के बावजूद भी उसकी जो फेथ है तो वो कहीं ना कहीं इसको बाहर निकाल सकता है। दिस समरी हाईलाइट्स, ये समरी हाईलाइट करती है मुकेश एस्पिरेशन को, मुकेश की जो एस्पिरेशन है उसकी हार्श रियलिटी, उसकी उम्मीदें कुछ और है, रहता कहीं और है, ठीक है। Of poverty and exploitation in Firozabad, Firozabad में जिसको एक्सप्लोटेशन हो रहा है उसके खिलाफ, where dreams crash with the tradition and operation, जहां पे जो ड्रीम्स है वो क्लैश हो रही हैं किसके साथ, ऑपरेशन और ट्रेडिशंस के साथ। ठीक है जी, ये आपका खत्म होता है सेकंड चैप्टर भी। आई होप आपको मजा आया होगा। स्टार्ट करते हैं आपका third chapter, that is deep water. मजेदार चैप्टर है, आइए बिना समय वेस्ट करे स्टार्ट करते हैं। हाँ जी, deep water by William Douglas, आइए स्टार्ट करते हैं। चाइल्डहुड ड्रामा देखते हैं बचपन में क्या हुआ हमारे प्यारे विलियम डगलस के साथ। तो ये विलियम डगलस ने खुद की कहानी लिखी है, खुद के बचपन का एक इंसिडेंट लिखा है और कैसे उस प्रॉब्लम से वो छुटकारा पाता है उसकी बात कर रखा है। तो ये चैप्टर कहीं ना कहीं आपको मोटिवेट भी करती है। देखते हैं क्या चीज है। The narrator recounts a terrifying incident from the childhood when he really drowned a pool. कि चाइल्डहुड नरेटर जो है रिकाउंट करता है उसका टेरिफाइंग इंसिडेंट, एक घबराता हुआ इंसिडेंट जो बचपन का, वैन जब वो डूब गया था पूल में। आगे he recalls developing a fear of water, उससे भी एक फियर ऑफ वाटर हो जाता है, इसे क्या बोलते हैं, इसे बोलते हैं हाइड्रोफोबिया। पानी के डर को क्या बोलते हैं, हाइड्रोफोबिया हो जाता है। आगे after being overwhelmed by waves at the California beach, कब, जब उसे कैलिफोर्निया के बीच पे एक मतलब वेव जो है नॉक कर देती है, ओवरवेल्म कर देती है, उसके बाद से। तो इसी कहानी पे दो जगह उसको ट्रॉमा हो चुका है, एक तो पूल में हुआ है और एक वाई एम सी ए पूल पे, तो सॉरी कैलिफोर्निया के बीच पे। तो मैं आपको बताऊँ कैलिफोर्निया के बीच की कहानी। तो when William Douglas was 3 और 4 year old, he go to California beach with his father. 3-4 साल का था तो अपनी कैलिफोर्निया बीच पे गया अपने फादर के साथ। There are a destructive wave knock him down to Douglas under the water. यहाँ पे एक डिस्ट्रक्टिव वेव आती है जो उसको नॉक डाउन कर देती है वाटर के अंदर। दे बर्ड इन वाटर और his breath was gone, his father was laughing and after that he has a fear of water. ठीक है, ये बचपन का फियर था। अब देखते हैं पूल में क्या होता है। पूल में से while attempting to learn swimming, जब वो स्विमिंग अटेम्प्ट करने की सोच रहा था, the narrator throw into the deep end by a bully. एक बुली इन द सेंस वो होता है ना जो बुली करते हैं किसी को, तो बुली द्वारा उसको जो है एक डीप एंड में फेंक दिया जाता है। Despite trying to save himself, अपने आप को बचाने के लिए ही स्ट्रगल, वो बहुत ज्यादा स्ट्रगल करता है टू स्टे अफ्लोट कि वो उड़ सके, लेकिन उड़, उड़ सके इन द सेंस पानी के अंदर ऊपर आ सके। पैनिक एज ही स्नेक्स डीपर, उसको पानी जो, जो पैनिक है कि भाई पानी में तो उसको तैरना आता नहीं है, तो जो पैनिकनेस है वो उसको क्या कर रही है, उसको और नीचे ढकेल रही है। ठीक है जी, अब और स्ट्रगल कर रहा है वो, क्या देखने क्या कर रखा है। Under water narrator fight to, uh, reach the surface. पानी के अंदर, अगर मैं बताऊं ये सरफेस है तो वो नीचे जा रहा है, तो पानी के नीचे वो सोचता है कि मैं सरफेस पैर मारूंगा और फिर जंप करूंगा। तो क्या बोल रखा है, अंडर वाटर पानी के अंदर the narrator fights to reach the surface. Narrator जो है सरफेस में पहुंचने के लिए फाइट करता है, but it's grip by sheer terror and hopelessness. उसको जो है फिर भी पकड़ कर रखा जाता है। क्या, एक टेरर उसको खौफ जो है पकड़ कर रख देता है। अगर आप रोड पार कर रहे हो और एक ट्रक आ जाए तो कई बार आप मूव नहीं कर पाते हो, क्यों? क्योंकि डर जो है आपको पैनिक कर देता है, कहाँ जाऊं, तो वही पैनिक कर रखा है इसको। आगे डिस्पाइट हिज एफर्ट्स, एफर्ट्स के बावजूद ही began to lose consciousness as dark envelopes him. सारे कोशिश करने के बावजूद भी वो कुछ नहीं कर पाता है, उसका जो है फियर और बढ़ जाता है। तो भैया कोशिश क्या करता है वो, तो उसका वो ही ही हैच अ प्लान, वो एक प्लान बनाता है। When he feels the surface he make a big jump, कि जब वो सरफेस फील करेगा तो एक बहुत बड़ा जंप करेगा। But when he feel the surface he start to jump but he doesn't cross the water lake, वो वाटर लेक को क्रॉस नहीं कर पाता है। तो ये वाली बात लिखनी है, ये सारे एफर्ट्स करता है वो, ठीक है। आगे फॉलोइंग द ट्रॉमेटिक एक्सपीरियंस, जब ये ट्रॉमा वाला एक्सपीरियंस उसको फील होता है, नरेटर्स फियर्स ऑफ वाटर, अब क्या होता है, नरेटर का फियर जो है इंटेंसिफाई हो जाता है और बढ़ जाता है, इफेक्टिंग हिज डेली लाइफ, उसकी डेली लाइफ, उसकी वाटर एक्टिविटीज की फन एक्टिविटी को इफेक्ट करता है। ही अवॉइड वाटर एक्टिविटीज, वो वाटर एक्टिविटीज को अवॉइड करता है, and remain haunted by the memory of drowning, और हमेशा वो डरा रहता है किससे, डूबने के डर से। आगे बढ़ा जाए तो भैया ओवरकमिंग फियर, बाद में क्या होता है उस फियर को ओवरकम करता है, देखते हैं कैसे। Determined to conquer his fear, अपने फियर को जीतने के लिए नरेटर सीक प्रोफेशनल हेल्प, एक प्रोफेशनल हेल्प लेता है। अंडरगोज डेली स्विमिंग ट्रेनिंग, वो डेली जो है स्विमिंग ट्रेनिंग लेता है। आगे gradually he learns to control the fear and regain confidence in the water, और दोबारा से जो है वो अपने रीगेन करता है कॉन्फिडेंस को और पानी के फियर को हटाता है। थोड़ा सा बताता हूँ यहाँ पे एक छोटी सी पॉइंट कम लिख रहा है मेरे हिसाब से और अच्छा होना चाहिए था कि विलियम डगलस कैसे अपने पानी के फियर को गेट ओवर करता है। तो ही इंगेज एन इंस्ट्रक्टर, वो इंस्ट्रक्टर इंगेज करता है। Initially the instructor hold a rope attach with a cable, ठीक है, and hold a William Douglas. Initially the William Douglas practice 5 days in a week, hour daily. He practice, uh, inhale and exhale more than 100 times, and piece by piece William Douglas built a, built a swimmer. तो ये लाइन लिखनी है आपको, पीस बाय पीस करके बन गया। उसके बावजूद उसका कॉन्फिडेंस नहीं आता तो वो जाता है वेंटवर्थ लेक, जहां पे वो डाइव मारता है, 2 मील अक्रॉस तैरता है और फिर जीत जाता है। देखते हैं जरा। So persistence, efforts and courage, लगातार कोशिश करने के बाद narrator gradually overcome his fear of water. Narrator जो है अपने पानी के फियर को ओवरकम कर लेता है। क्या बताया था मैंने, वो क्या करता है, वो इनहेल एक्सहेल करता है इस प्रैक्टिस को कम से कम 100 से ज्यादा बार। आगे he confronts the terror by swimming across lake, वो लेक में क्रॉस करता है, मैंने आपको बताया था कौन सा लेक है, वेंटवर्थ लेक। आगे सिंबलाइजिंग his Trump, उसकी जीत बताता है ये, ओवर his deepest fear, उसकी जो डीपेस्ट फियर था, and reclaiming the zest of his life, जो उसकी लाइफ को जो है कहीं ना कहीं पकड़ के रखी हुई थी। दिस समरी हाईलाइट्स, ये समरी हाईलाइट करता है the narrator's journey of paralysing fear, कि भैया कैसे उसके फियर ने उसको पैरालाइज कर रखा था, इवेंचुअल ट्रम्प, और बाद में वो जीत जाता है, फेसिंग द, क्या होता है स्टार्टिंग में वो रिजाइन करता है ना कि भैया मेरे को नहीं करना, रेसिस्ट करता है कि मैं नहीं कर सकता, मैं नहीं कर सकता, लेकिन इन सब के बावजूद भी क्या करता है वो इसको ओवरकम कर लेता है बहुत पॉजिटिवली। तो ये कहानी उसी के बीच की बात करती है। I hope आपको क्लियर होगा। बढ़ते हैं आगे।
रैट ट्रैप चैप्टर प्यारा चैप्टर है, मुझे पता है आप लोगों को मजा आ रहा होगा, बहुत सिंपल है, आप स्क्रीनशॉट के चक्कर में मत रहिएगा, पीडीएफ आपको सीधा मिल जाएगी। आइए स्टार्ट करते हैं next rat trap chapter. Rat trap peddler idea. The wanderer, wanderer in the sense वही पेडलर, ठीक है, पेडलर है यहाँ पे एक, तो पेडलर वेंडरर घूमने वाला घुमक्कड़, सेल्स रैट ट्रैप, रैट ट्रैप बेचता था, मेक्स द बेगिंग और मेक, मेक्स फ्रॉम बेगिंग, जो भीख मांग के उसको बनाया करता था। आगे he thinks life is a trap tempting people just like a rat with bait. वो सोचता है कि जो जिंदगी है वो एक क्या है, वो एक ट्रैप की जरा तरह है, लोगों को लालच देती है और जैसे रैट को बेट लालच देता है। तो थोड़ा सा इसको और एनसीईआरटी लाइन दूं तो वैसा बोलता है कि the whole world is nothing but a big rat trap. ये पूरी दुनिया कुछ नहीं है, बस एक रैट ट्रैप ही है। All rich joy shelter is set up baits for human, ठीक है, तो वो चारे की तरह काम करते हैं ह्यूमन के लिए। As soon as everyone got tempted he touch he and he try to touch the baits, he close him in, कि जैसे ही कोई लालच में आता है उसको टच करने के लिए वो उसको अंदर धकेल लेता है या बंद कर लेता है, ठीक है जी। तो ये वो वाली बात बोलता है the whole world is nothing but a big rat trap. आगे मीटिंग विद क्रॉफ्टर, फिर क्रॉफ्टर से मिलता है वो। The peddler find shelter with a lonely crofter. Peddler जो है एक लोनली क्रॉफ्टर के घर पे शेल्टर पाता है। The crofter talk a lot and annoying shares when he keeps his money. और क्रॉफ्टर जो है बहुत बातूनी है, उससे बहुत सारी बातें करता है और दिखा देता है कि भैया उसको थर्टी क्रोनर्स उससे छुपा रखे हैं। और डिटेलिंग करूं, अगर आपको लग रहा है कि बहुत छोटा है, बिल्कुल छोटा है, और डिटेलिंग करता हूं, आंसर इंग्लिश में बोलता हूं। One day peddler knock a door of crofter. एक दिन पेडलर जो है डोर नॉक करता है क्रॉफ्टर का। Crofter welcomed him, sorry crofter जो है उसको वेलकम करता है। ही गिव टू सपर, उसको सपर देता है, and also give a tobacco and play a card of Majolish until bed time. Crofter got more friendly to show the 30 kroners which he earned from last month. But peddler was a rich fellow. Peddler एक धोखेबाज व्यक्ति था। He steal the money, ठीक है, which he kept by crofter. वो स्टील कर देता मनी को जो क्रॉफ्टर ने कैट कर रखा था। ये वाली बात है। आगे स्टीलिंग एंड एस्केपिंग, जब peddler steals the crofter's money, peddler जो है क्रॉफ्टर की मनी को चोरी कर लेता है and run into the forest, और फॉरेस्ट में भाग जाता है। लॉस्ट एंड टायर्ड, लॉस्ट हो जाता है और थक जाता है। ही रियलाइज his trapped, वो ट्रैप में फंस चुका है। Like the rat trap analogy, जैसे रैट ट्रैप में फंसते हैं तो क्या होता है, तो जब वो पैसा लेके भागता है तो ही, uh, जंप ओवर द फॉरेस्ट, वो फॉरेस्ट में कूद जाता है। ही ran and ran the whole day, वो भागता है, पूरे दिन भागता है। But when he realise in the evening that he run in the same path of the forest, वो सेम पाथ पे घूम रहा है। Then he think that his year, his end was near, उसका जो पास है वो पास, उसका जो एंड है वो पास आ चुका है, ठीक है। And he got trapped by rat trap by this world.
उसका क्या होता है, उसका एक साउंड सुनता है वो, ठीक है, उसका लोहे का, उसको समझ में आता है कि यहाँ पे कोई आयरन मिल है। देखने क्या बोल रखा है, he stumble upon the iron works, वो आयरन वर्क्स में देखता है, and as is invited to the owner's home. और फिर क्या होता है, ऑनर्स होम में उसको इन्वाइट किया जाता है, but he feel guilty and hesitate to escape, और पर वो मना कर देता है कि मैं नहीं जाऊँगा। ये क्या कहानी है, इन द इवनिंग, शाम के time, the iron master came to iron mill to kind invigilate his work. He saw a peddler, he think that he is my old friend Nils Olaf. वो सोचता है कि मेरा दोस्त है Nils Olaf. He called him Nils Olaf and said that welcome for the Christmas party. But peddler refused because peddler think that going to the manor house is likely throwing himself the lion's den. कि इस इंसान के घर में जाना अपने आप को शेर के पिंजरे में डालने जैसा है। So he declined the invitation of iron master. Clear? फिर उसकी बेटी आती है Adela kindness. The owner's daughter Adela treat him kindly even though she is surprised, suspicious. She convince him to stay for Christmas. ये जानती है कि भैया वो बंदा जो है सही नहीं है, उसके बावजूद भी वो उसको क्रिसमस के लिए इनवाइट कर लेती है। When Adela, uh, reached the peddler, he saw that, uh, he was a, she was a daughter of iron master and she here to take to the home, and she claimed that you are free as soon as you are come. आप जैसे ही आओगे वैसे आप बिल्कुल फ्री हो, ठीक है, you are totally free to go, ठीक है, anywhere at any time. So in this, uh, kind of determination या इन दिस काइंड ऑफ, uh, पता ना कि ठीक है तुमने वादा कर लिया तो चल लेते हैं, तो उस पर भी वो चला जाता है। आगे challenging for better touch by Adela kindness, Adela के काइंडनेस टच होके he returns the stolen money and leaves note feeling better about himself. अब ये क्या कहानी है भैया, तो क्या होता है कि जब उसके घर में जाता है तो वो समझ आता है कि भैया तो पेडलर है, आयरन मास्टर तो है, कैप्टन तो है नहीं। सो कैप जो आयरन मास्टर है वो उसको वापस भेज देता है, बट उसको रख लेती है वो कि नहीं भैया आपको कहीं नहीं जाना। और जब पता चलता है कि वो चोर होता है उसके बावजूद भी वो सारा का सारा पैसा जो है रख देते हैं और कहता है कि भैया ये पैसा मैंने वहाँ चुराया था, आप उसको वापस कर दो। आगे इन इम्पैक्ट ऑफ काइंडनेस, ये पेपर में आया था कई बार। His, uh, action inspire the family, showing how compassion can change lives and help people, uh, find dignity. Kindness एक ऐसी चीज है जो लोगों को डिग्निटी दिखा देती है। आगे the story shows how small acts of kindness can transform even the hardest heart. यहाँ तक कि कोई काइंडनेस की छोटी सी चीज भी जो है एक हार्डेस्ट हार्ट को ट्रांसफॉर्म कर देती है। देखिए ये पेपर में बहुत ज्यादा आता है, मैं आपको बता दूँ कि एडला का काइंडनेस, एडला का kindness, this is the most important question, तो आप इसको जरूर याद करके आइएगा, काइंडनेस ऑफ एडला, ठीक है, ये करके आइएगा आप लोग। नेक्स्ट बात करते हैं इंडिगो, बहुत बड़ा चैप्टर है पर मजेदार चैप्टर है, बिना टाइम वेस्ट करे स्टार्ट करते हैं।
Encounter with Rajkumar Shukla. In 1917, during the Indian National Congress Party convention, a poor peasant named Rajkumar Shukla from Champaran urged Gandhi to visit the district of district to address the plight of sharecroppers. क्या बोल रखा है? 1917 में इंडियन नेशनल कांग्रेस की कॉन्फ्रेंस चल रहा था, कन्वेंशन चल रहा था, वहाँ पे एक पूरा ग्रुप, मतलब पुअर किसान आता है जिसका नाम होता है राजकुमार शुक्ला चंपारण का। वो अर्ज करता है गांधी से कि भैया प्लीज हमारे डिस्ट्रिक्ट चलो, कहाँ पे चलो, चंपारण चलो, ठीक है, ताकि आप देख सको कितना शेयर क्रॉपर्स के साथ अन्याय हो रहा है। Journey to Champaran, despite initial hesitation, Gandhi मना कर देते हैं। गांधी क्या कहते हैं, Gandhi told that he has to go other part of the country, उसको कहीं और भी जाना है। But with his determination Gandhi impress and said that meet him in Calcutta. Month pass, Rajkumar Shukla sitting on the hunches, ठीक है, waiting for Gandhi is free. When Gandhi free, bought put the train of Patna, ठीक है जी। तो क्या बोला है, Gandhi complete Shukla to Champaran after being impressed by the determination. They meet with lawyer Rajendra Prasad, वहाँ पे राजेंद्र प्रसाद से मिलते हैं इन पटना में बिफोर प्रोसीडिंग द मुजफ्फरपुर, मुजफ्फरपुर में जाने से पहले। आगे अब थोड़ा सा जरा इसको बात कर दिया जाए, राजेंद्र प्रसाद का इंसिडेंट थोड़ी सी बात कर ली जाए, पेपर में कई बार आ जाता है कि why servant treat so harsh. तो मैं बताऊँ तो Gandhi visit Rajkumar Rajendra Prasad house for the first time, so and the servant thought he is also a peasant. So servant didn't allow to draw water from the well because servant thought he is untouchable. So least some drop can pollute the entire source. तो ये एक ट्रीटमेंट होता है गांधी जी के साथ, तो वहाँ पे राजकुमार शुक्ला और राजेंद्र प्रसाद के घर पे। आगे condition in Champaran, sharecroppers were forced to grow indigo by British landlords. British landlords द्वारा जबरदस्ती इनको इंडिगो उगाया जाता था। Even after a demand for it fell, even भैया डिमांड करते थे कि भैया हमें तो भैया वो चाहिए, लगान चाहिए। आगे the peasants feeling cheated sought Gandhi's help. अब क्या हुआ, आपको पता होगा कि इस चीज को छोड़ने के लिए वो अंग्रेज जो है पैसा मांग लेते हैं कि भाई हमें पैसा दो, वो फिर भी दे देते हैं पैसा, चलो जी ले लो। और उनको लगता है कि भैया पैसे देने की जरूरत नहीं थी क्योंकि इंडिगो उगाना भी नहीं था भविष्य में। क्या कहानी है थोड़ा सा बताऊँ तो आपको पता होगा कि ब्रिटिशर्स ये इंडिगो भेजते थे जर्मनी, और क्या हुआ, जर्मनी ने केमिकल इंडिगो उगा लिया, तो जर्मनी ने मना कर दिया अब हमें इंडिगो नहीं चाहिए, अब ब्रिटिशर्स को इंडिगो नहीं चाहिए, ब्रिटिशर्स को इंडिगो नहीं चाहिए तो अब इंडिया में इंडिगो उगाने की जरूरत नहीं है। तो ये सीन तो है ही, आप इंडिगो मत उगाओ, कोई जरूरत नहीं है। तो अंग्रेजों ने क्या किया, अंग्रेजों ने पैसा मांग लिया कि आप इंडिगो मत उगाओ, पैसा दे दो, किसानों ने दे दिया। पर एट क्या था कि पैसा नहीं भी देते फिर भी काम चल जाता। तो गांधी जी से मुँह बुलाया है, क्यों गांधी जी हमारी हेल्प करो। अब देखते हैं क्या होता है। Gandhi defined official orders and investigation the situation first hand, facing resistance he order to leave the Champaran but refused. अब ये क्या कहानी है भैया, गांधी जी जाते हैं सबसे पहले ब्रिटिश लैंडलॉर्ड एसोसिएशन, वहाँ पे वो बताते हैं कि भैया आप क्यों नहीं कर रहे हो, तो ब्रिटिश लैंडलॉर्ड एसोसिएशन क्या कहता है कि आप बाहर के बंदे हो। गांधी जी कहते हैं मैं बाहर का बंदा नहीं हूँ, आप बाहर के बंदे हो। उसके बाद वो जाते हैं उसके पास, क्या कहते हैं, कमिश्नर के पास। कमिश्नर मना कर देता है कि भैया मैं आपको कुछ नहीं बताऊंगा, और इवन कमिश्नर धमकी भी दे देता है। Next day there was a there was a, uh, news come from near village that the maltreatment done by the, uh, British landlords to the poor sharecropper, कि एक माल ट्रीटमेंट हुआ है। गांधी said that कि he will go tomorrow. When Gandhi go to this village, the messengers of commissioner overtook by the Gandhi and said that he has to leave right now. Gandhi received the letter and write disobey. This is the beginning of civil disobedience in India. तो वो वाली बात कर रखी है यहाँ पे। Peasants movement and civil disobedience, जैसे मैंने बताया था, uh, peasants, uh, gathered to support Gandhi. भैया गांधी के सपोर्ट में सब आ जाते हैं, leading to a significant demonstration, एक बहुत बड़ा डेमोन्स्ट्रेशन करते हैं। Lawyers initiate recluant join Gandhi in the solidarity, leading the triumph of civil disobedience. क्या होता है कहानी? तो जब गांधी जी लिख देते हैं सिविल डिसोबीडियंस, तो नेक्स्ट डे कोर्ट समन टू गांधी, गांधी को समन करते हैं कि भैया visit to Motihari court. The next day the court was filled with black peasants, सब लोग आए हुए हैं। गांधी फील्ड प्राउड कि यार हमारे पास तो बंदे हैं। एंड then जो लॉयर्स थे they free Gandhi to go anywhere he want. So this was the beginning of civil disobedience. आगे थोड़ा सा और मैं बात करूं यहाँ पे, एंड एट that night, उसी रात को Gandhi said to the lawyers, what you will do if I go to jail. अगर मैं जेल चला जाऊं तो तुम क्या करोगे? Then lawyer said he will also go home, हम अपने घर चले जाएंगे। Then Gandhi said what happened to these poor poor peasants, क्या होगा भैया इनके साथ? Then the lawyer said if you will go jail I will also follow you. Then Gandhi exclaimed the battle of Champaran is won. फिर गांधी जी कहते हैं चंपारण की लड़ाई हम जीत चुके हैं। आगे रेजोल्यूशन एंड रिफॉर्म्स। अब lieutenant governor drop charges against Gandhi. Lieutenant governor जो है सारे चार्जेस ड्रॉप कर देते हैं and initiate inquiries to the, और फिर इन अपनी चीजों को अपने हाथों में ले लेते हैं कि भैया देखते हैं क्या इंक्वायरी है। Eventually the landlords agree to refund 25% of unjust collect money, कि भैया ठीक है हम जो है 25% रिटर्न कर देंगे। अब थोड़ा सी बात की जाए तो why Gandhi agree 25% of returns. Gandhi said that the money is less important, पैसा इंपॉर्टेंट नहीं है, the more important is that a fact, more important ये फैक्ट है that Britishers remain, Britishers return the remain part of money. Britishers जो पैसा लौटा रहे हैं ये ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है, ये लिखना होता है आपको। आगे बढ़े तो social reforms and self reliance, Gandhi initiate immediate social reforms in Champaran. Gandhi ji जो है तुरंत सोशल रिफॉर्म्स करना स्टार्ट कर देते हैं, including education and sanitation, education हो चाहे सैनिटेशन हो। ही एम्फेसिस सेल्फ रिलायंस, वो आत्मनिर्भरता पे बात करते हैं। रिफ्यूज टू एक्सटर्नल हेल्प, किसी और की हेल्प मत लो। Symbolising the essential of India's independence, ये भी कहीं ना कहीं एक सिंबल बन जाता है इंडिया का कि भैया स्वदेशी अपनाओ, स्वदेशी रहो, ठीक है। आगे Gandhi involvement in the Champaran movement, Gandhi का जो है चंपारण मूवमेंट में रहना एक कहीं ना कहीं एक बिगिनिंग था, टर्निंग पॉइंट था, ठीक है, इंडिया के इंडिपेंडेंस में, जहाँ सेल्फ रिलायंस और सिविल डिसोबीडियंस को मेन माना गया। तो कई बार पेपर में आ जाता है कि why Champaran episode is a turning point to Gandhi. Champaran episode जो है टर्निंग पॉइंट क्यों था? Because it is a beginning of civil disobedience and self reliance by Gandhi, ठीक है, ये बिगिनिंग था, फर्स्ट टाइम गांधी ने जो है स्टार्ट किया था ये। आगे पॉइंट्स एंड पैनकेक्स, बहुत लोगों को इस चैप्टर में दिक्कत होती है, तो आइए बिना टाइम वेस्ट के स्टार्ट करते हैं पॉइंट्स एंड पैनकेक्स। देखिए पॉइंट्स एंड पैनकेक्स थोड़ा सा बताऊँ उससे पहले एक माइंड मैप बनाते हैं। आप लोग भी इस माइंड मैप को बना सकते हो पॉइंट्स एंड पैनकेक स्टार्ट होने से पहले, ये आपकी हेल्प करेगा, ध्यान सुनिएगा। पॉइंट्स एंड पैनकेक एक माइंड मैप बना रहा हूं मैं आपके लिए, और ये सब जो है सिर्फ और सिर्फ कहाँ मिलेगा, हमारे चैनल पर मिलेगा। अगर आपको बहुत अच्छा लग रहा हो, मजा आ रहा हो, शॉर्ट में सब कुछ हो रहा हो, तो प्लीज लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। और आप लोगों को पता होगा मैं रोज रात को जा रहा हूँ लाइव आपके नाइट फाइट के लिए, तो आप रात को 9 बजे मेरे से सैंपल पेपर कर सकते हो, ठीक है। आज भी रात को कराने वाला हूँ। देखिए जी, जब पॉइंट्स एंड पैनकेक्स है वो स्टार्ट होता है सबसे पहले पैनकेक वर्ड से। कहां से स्टार्ट होता है जी? पैनकेक से, ठीक है। पैनकेक क्या है? एक मेकअप मटेरियल है। देखो अब सब तुम कहोगे सर ये कहां से स्टार्ट कर दिया, तुम तो वो करा रहे थे, वो करा रहा हूं, एक माइंड मैप बना रहा हूं कि चैप्टर कहां कहां जा रहा है। पैनकेक के बाद ये चैप्टर जाता है मेकअप रूम में। कहां जाता है जी? मेकअप रूम में। मेकअप रूम, मेकअप, ठीक है। अरे भैया मेकअप, मेकअप और रूम, मेकअप रूम जो कैसा लगता है, एक सलून शॉप की तरह लगता है। मेकअप रूम के बाद ये जाता है स्ट्रक्चर पे, ठीक है। स्ट्रक्चर कैसा है भैया वहां पे मेकअप रूम का? तो मेकअप रूम का स्ट्रक्चर जो है मेकअप डिपार्टमेंट जिसे कहते हैं, तो ये जाता है फिर यहाँ पे मेकअप डिपार्टमेंट पे, मेकअप डिपार्टमेंट। मेकअप डिपार्टमेंट जो है एक सिंबल है किसका? यूनिटी का। किसका सिंबल है? यूनिटी का सिंबल है। मेकअप डिपार्टमेंट एक स्ट्रक्चर पे बेस है, जो ट्रायंगुलर स्ट्रक्चर है कि फर्स्ट जो है सीनियर का करेगा, सेकंड जो है वो सेकंड लोगों को करेगा, और थर्ड जो है वो करेगा क्राउड का। तो क्राउड को करने वाला था एक ऑफिस बॉय, ऑफिस बॉय। तो आप देख सकते हो कहानी कहां से कहां पहुंची, पैनकेक से मेकअप रूम, मेकअप रूम से मेकअप डिपार्टमेंट, मेकअप डिपार्टमेंट से office boy. If you want to take a screenshot you can. अब ऑफिस बॉय, ठीक है, 40 साल का बंदा है, ठीक है, जो स्टार्टिंग में जब आया था तो वो कुछ बनने आया था पर कुछ बन नहीं पाया। कहानी तो हम नो डाउट वहीं करेंगे, अभी हम बस स्टोरी बता रहे हैं, आपको एक लाइन बता रहा हूँ। फिर ऑफिस बॉय से कहानी शिफ्ट होती है the second person of this studio is Subbu, Kothamangalam Subbu. Subbu एक स्टोरी डिपार्टमेंट में काम करता है, वो बहुत अच्छा राइटर है, प्रोड्यूसर है, और जेमिनी स्टूडियो गोल्डन टाइम पे सुब्बू का मेन रोल था। सुब्बू एक नॉवलिस्ट भी था जिसने एक नॉवल लिखी थी थिलाना, थिलाना मोहनम्बल, that is Thilana Mohanambal. Subbu के बाद ये कहानी शिफ्ट होती है। देखो अब यहाँ पे एक चीज याद रखिएगा, जब ऑफिस बॉय की बात हो रही है तो यहाँ पे अशोका मित्रन अपनी भी बात कर रहे होते हैं कि भैया वो भी जो है यहाँ पे खुद अशोका मित्रन भी हैं, ठीक है, अशोका, अशोका मित्रन, तो यहाँ पे अशोका मित्रन भी जो है अपनी स्टोरी बता रहे होते हैं। सुब्बू से ये कहानी जो है शिफ्ट हो जाती है किस पे, ये शिफ्ट हो जाती है स्टोरी डिपार्टमेंट पे। स्टोरी डिपार्टमेंट, स्टोरी डिपार्टमेंट से स्टोरी पैरेलली चलती है लॉयर पे, ठीक है। स्टोरी डिपार्टमेंट में अलग अलग स्टोरी के लोग हैं जो काम करते हैं इस पे, इसके साथ साथ एक लॉयर भी है जो लीगल कम इनलीगल जाता है, कैसे जाता है वो हम वहां पढ़ेंगे। इसके बाद लॉयर से, लॉयर से ये कहानी शिफ्ट होती है पॉइंट्स पे, अलग अलग पॉइंट्स। तो देखिए इस चैप्टर का नाम क्या है, पॉइंट्स एंड पैनकेक्स। तो ये कहानी शिफ्ट होती है पॉइंट्स पे कि इन यहाँ पे बहुत सारे पॉइंट्स आते हैं जो यहाँ पे कॉफी पीते हैं और गांधी समर्थन होते हैं और अंग्रेजों का विरोध करते हैं। पॉइंट से ये कहानी जाती है एमआरए पे, MRA in the sense moral rearmament army, ठीक है, जो एक ड्रामा शो था, सर्कस के शो थे, इसमें 200 लोग थे, कलाबाजी नहीं आते थे, फिर भी उन्होंने दो प्ले किए थे, Jotham valley and forgotten factor, ठीक है जी। इसके बाद एमआरए से ये स्टोरी शिफ्ट होती है स्ट्रेंज विजिटर पे। कहां पे शिफ्ट होती है जी, एक स्ट्रेंज विजिटर से, ठीक है, जो एक एडिटर होता है, ठीक है, एनकाउंटर नाम के उस मैगजीन का एडिटर होता है, वो आया होता है यहाँ पे, तो स्टोरी वहां शिफ्ट होती है। इसके बाद ये स्टोरी विजिटर से शिफ्ट होती है ऑलमोस्ट, आ, उस पे एनकाउंटर से। एनकाउंटर बोले तो एनकाउंटर बोले तो कंपटीशन पे, एक कंपटीशन शिफ्ट हो जाता है, ठीक है, स्टोरी सीधा। ये स्ट्रेंज विजिटर है, उसका कंपटीशन होता है जहां पे पता चलता है कि भैया ये जो बंदा है ये स्टीफन स्पेंडर था, ठीक है जी। इसके बाद कहानी ऑलमोस्ट खत्म हो जाती है, फिर कहानी शिफ्ट होती है after the Gemini studio and, कि जब यहाँ पे वो बूढ़ा हो जाता है और यहाँ पे उसको एक बुक मिलती है, उस बुक का नाम होता है द गॉड दैट फेल्ड, ठीक है, जिसका एक बंदा होता है स्टीफन स्पेंडर, राइटर का नाम होता है। छह राइटर्स में से एक राइटर स्टीफन स्पेंडर और एक राइटर लुइस फिशर भी है। तो वहां पे उसको याद आता है पूरी जेमिनी स्टूडियो की कहानी। तो भैया ये उसकी एक समरी है, ठीक है, स्क्रीनशॉट वाल को एक स्क्रीनशॉट ले लो, ठीक है, इससे आपको हेल्प मिलेगी कहानी पढ़ने में। चलिए जी, अब स्टार्ट करते हैं दोबारा से वो चीज जो आपको चाहिए था।
हेलो, लोकेशन एंड सेटिंग देखते हैं क्या चीज है भैया। The makeup department of Gemini Studio is house of building believe to be Robert Clive from stable, former stable. कि भैया ये जो मेकअप डिपार्टमेंट है ये पहले रॉबर्ट क्लाइव का एक चबूतरा हुआ करता था, चबूतरा जहाँ पे, अ, स्टेबल, स्टेबल जहाँ पे घोड़े रहा करते थे। आगे the studio use pancake, studio जो है पैनकेक यूज करता है जो मेकअप है, ठीक है, जो बहुत ही बहुत ज्यादा यूज होता है इसमें जेमिनी स्टूडियो में। ओल्ड एक्ट्रेस जो है सब इसके बारे में जानते होंगे, पर मॉडर्न एक्ट्रेस शायद इसके बारे में जानते होंगे। आगे मेकअप रूम की बात की मैंने बताया ना, पहले किसकी बात हो रही है, पैनकेक की, फिर अब बात हो रही है मेकअप रूम की। The makeup rooms resembles the hair cutting salon. Makeup room जो है हेयर कटिंग सलून की तरह दिखता है। क्यों दिखता है भैया? विथ लार्ज मिरर्स, जहां पे बहुत लार्ज लार्ज मिरर्स हैं, ठीक है, एंड ब्राइट लाइट्स हैं, बहुत ज्यादा ब्राइट लाइट्स हैं। Despite its functions design, the heat from the light make the experience unpleasant. कि भैया ये जो है यहाँ पे काम करना, मतलब मेकअप करवाना इतनी बड़ी हैवी लाइट्स पे, वो कहीं ना कहीं अनप्लीजेंट हुआ करता था। तो it's a, it's not makeup, it's a torture room, ठीक है, तो ये टॉर्चर रूम हुआ करता था। आगे मैंने आपको बताया था स्टोरी डिपार्टमेंट किससे लिंक करता है, सॉरी स्टोरी डिपार्टमेंट कर रहा हूँ, मेकअप डिपार्टमेंट किससे लिंक करता है, मेकअप डिपार्टमेंट लिंक करता है आपका इंटीग्रेशन से, मतलब नेशनल इंटीग्रेशन से। क्या बोलता रखा भैया, the department reflect national integration with staff from various states working together. यहाँ पे अलग अलग लोग काम करते हैं, अलग अलग स्टेट के लोग काम करते हैं। The makeup artist so skillful often use to excessive excessive makeup including pancake the suits the screen. कि भैया वो लोग जो है बहुत ज्यादा हैवी पैनकेक लगाते हैं सीन को शूट करने के लिए, सब इंसर्ट हुआ करता था। यहाँ पे खड़ा के फॉलो होता है डिवीजन ऑफ वर्क, मैंने आपको बताया ट्रायंगुलर फॉलो होता है। आई गेस आप माइंड मैप्स से आपको यहाँ पे बहुत सारी चीजें क्लियर हो रही होंगी। Work in the department is divide, एक भैया है क्या इन द सेंस एक इस चीज में फॉलो होता है ये। The chief makeup artist attend to lead actress while assistants handle supporting roles and extra the office boy क्या करता है वो स्टारडम में आता है, पर वो किससे काम करता है, वो माइनर क्लास का काम करता है। क्या करता है वो, क्राउड की शूटिंग करता है, क्राउड का मेकअप करता है। आगे कोटामंगलम सुब्बू, मैंने बताया था मेकअप डिपार्टमेंट से स्टोरी ऑफिस बॉय से कहां पहुंच गया, कोटामंगलम सुब्बू से। Subbu the number two at Gemini Studio is portrayed as a cheerful and resourceful despite criticism of his talent and connections. भैया सुब्बू जो है बहुत बड़ा हंसी मजाक वाला बंदा था, बहुत बेहतरीन बंदा था, इस सब के बावजूद भी था उसके अंदर टैलेंट था और कनेक्शंस थे। ही एक्सेल द मल्टीपल रोल्स, उसने बहुत सारे मल्टीपल रोल किए हैं इंक्लूडिंग एक्टिंग एंड पोएट्री, उसने, अ, पोएट्री भी किया है, ठीक है, और एक्टिंग भी किया है। ओवरशैडोइंग हिज लिटरेसी पावर, उसके बाद उसने लिटरेचर भी किया है। लिटरेचर में उसने कौन सी किताब लिखी है, जल्दी से मुझे कमेंट कीजिएगा, मैंने आपको बताया था कौन सी किताब लिखी है, जल्दी से नीचे कमेंट कीजिएगा। द स्टोरी डिपार्टमेंट, अब कहां से आया, कोटा सुब्बू से कहां पहुंच गया, स्टोरी डिपार्टमेंट पे।
Subbu is associated with the story department alongside a lawyer, जहां पे एक लॉयर हुआ करते था और राइटर हुआ करते थे। Despite controversies, the department fosters creative and political engagement that is resonating with Gandhian ideals. तो भैया ये सब जो है कहीं ना कहीं गांधीयन आइडल पे बेस्ड थे और पॉलिटिकल एंगेजमेंट इन सब चीजों को देखा करते थे। अब यहाँ पे वो लॉयर वाली कहानी नहीं है, पर आपको बता देना लॉयर ने जो है एक इनलीगल काम जरूर कर रखा है। आगे moral rearmament army, Gemini studio host M R A, M R A host करता है जो इंटरनेशनल सर्कस है, ठीक है, जहाँ पे तमिल ड्रामा कम्युनिटी को ये एडमायर करते हैं, एडमायर इसको करती है in sense Tamil drama community इनके दो जो जोथाम वैली और फॉरगॉटन फैक्टर के जो बैकग्राउंड होता है उसको कॉपी करते हैं ये लोग। The M R A visit represent a welcome charge change the studio's routine, कि भैया उनके आने से स्टूडियो में बहुत खलबली हो गई और लोगों को बड़ा मजा आने लग गया। भाई 200 अंग्रेज आए हैं तो मजा तो आएगा ही ना। आगे एनकाउंटर विद स्टीफन स्पेंडर, अब बोल रखा है मैंने क्या, स्ट्रेंज विजिटर, एक मिस्टीरियस विजिटर आ जाता है, ठीक है, जो पॉइंट होता है, एडिटर होता है, leaves the lasting impression at Gemini studio, तो बहुत ही लॉन्ग लास्टिंग इंप्रेशन छोड़ते हैं जेमिनी स्टूडियो पे। Later the narrators connect the visit to Stephen Spender is a contributor to the God Dead Field. तो बाद में नरेटर को लगता है, कनेक्ट करता है कि हाँ जो आया था स्टीफन स्पेंडर वो जो है गॉड डेड फील्ड का एक कंट्रीब्यूटर भी है। Solving the mystery, mystery solve हो जाती है। The chapter offers insight into the working at Gemini studio. Chapter आपको बताता है कैसे जेमिनी स्टूडियो में क्या हुआ, हाईलाइट्स करता है कल्चर को, पॉलिटिकल एंगेजमेंट्स को और इंडियन सिनेमा के गोल्डन एरा के बैकड्रॉप को भी, ठीक है जी। तो ये सारी बातें हैं जेमिनी, अ, पॉइंट्स एंड पैनकेक्स में। I hope आपको उस माइंड से, माइंड मैप से और इससे क्लियर हो चुका होगा। आइए आगे बढ़ते हैं, स्टार्ट करते हैं अब इंटरव्यू पार्ट वन। बड़ा प्यारा चैप्टर है ये। आ, ये चैप्टर जो है दो पार्ट्स में डिवाइड है। इंटरव्यू, सबसे पहले इंटरव्यू को समझेंगे और फिर एक अबाउट का इंटरव्यू देखेंगे। बहुत सिंपल है, मजेदार है। आइए स्टार्ट करते हैं। तो इंटरव्यू, एक सेकंड होल्ड कीजिएगा बाल को, पेन थोड़ा सा, हाँ दोबारा से, या परफेक्ट। हिस्टोरिकल कंटेक्स्ट, इंटरव्यू को जो है ऑलमोस्ट 130 साल हो गए हैं। हाँ पेन आ गया। इंटरव्यू को 130 साल हो चुके हैं और ये जो है आज के टाइम पे एक बहुत ही कॉमन वे हो चुका है कम्युनिकेट का। तो इंटरव्यू का फायदा क्या है, it is a common way of communicate. आगे रिवर्स पर्सपेक्टिव, भैया अलग-अलग पर्सपेक्टिव है इंटरव्यू को लेके। People see interviews in different way, people जो है इंटरव्यूज को डिफरेंट वे में देखते हैं। समथिंग कुछ सोचते हैं दे टेल्स द ट्रूथ, कुछ लोग सोचते हैं सच बताता है और कुछ लोग सोचते हैं कि भैया ये फॉर्म ऑफ आर्ट है, पूछने की कला है ना, कि तुमसे कुछ पूछ लूं तो ये कला हो गया, तो ये लोग सोचते हैं। आगे सेलिब्रिटीज व्यूज, तो many famous peoples don't like interview, बहुत सारे लोग जो इंटरव्यू को पसंद नहीं करते हैं बिकॉज क्योंकि they think they evade their privacy, कहीं ना कहीं दखलंदाजी है उनकी प्राइवेसी में और उनके लिए कहीं ना कहीं बैड है, ठीक है, तो इसलिए सेलिब्रिटीज जो है फील नहीं करते हैं। अब याद रखिएगा जरा, Lewis Carroll, Royal Kiplani, H G Wells and Saul Bellow, इनके बारे में जो जो इन्होंने इंटरव्यू में कहा है वो वो आपको याद करना है। मैं थोड़ा सा बता दूं, लुइस कैरोल की वाइफ एक डायरी लिखती है और ये बोलते हैं कि इंटरव्यू कहीं ना कहीं एक पापी चीज है।
Rudyard Kipling, H G Wells, ये दोनों ये, ये भी इंटरव्यू को जो है बहुत खराब मानते हैं। एच जी वेल्स इंटरव्यू से डरते हैं, स्टिल उन्होंने स्टालिन का इंटरव्यू लिया था। इसके अलावा सॉल बेलो जो है सोचते हैं कि सांस की नली में जो है हाथ रखने के समान है इंटरव्यू। तो इन सब के बारे में आपको जो है लिख के आना है, याद करना है, ये आपका होमवर्क दे दिया मैंने, ठीक है, इन लोगों के नाम। इसके अलावा भैया even though some people don't like them, कुछ लोग पसंद नहीं करते हैं, पर इंटरव्यू क्या, इंटरव्यू क्या है, still useful of sharing information and ideas. कहीं ना कहीं मीडियम ऑफ कम्युनिकेशन है, इंफॉर्मेशन आइडिया शेयर करने के एक बहुत अच्छा माध्यम है। इसके अलावा इंटरव्यू का पार्ट टू देख लेते हैं भैया। Umberto Eco smart writer, Umberto Eco smart writer है, talks about how he writes, कैसे लिखते हैं वो और क्या उनको इंस्पायर करता है, ये अम्बर्टो इको की बात ही है। तो एक अम्बर्टो इको के बारे में एक लाइन लिख लीजिएगा, he is a professor who write novels on Sunday, ठीक है, तो ये अम्बर्टो इको कहते हैं। आगे उनकी प्रोडक्टिविटी सीक्रेट क्या है, Eco gets the lots done by working one things when he has not busy with other stuff, कि भैया वो बहुत कुछ कर लेते हैं बाय हर एम्प्टी स्पेस, हिम अपनी एम्प्टी, एम्प्टी स्पेस की वजह से वो काफी कुछ कर लेते हैं, वो खाली टाइम पे जो है अपने एम्प्टी स्पेस को काम करते हैं। उसके बाद Eco learn write to fun way, Eco ने जो है फनी वे में लिखना स्टार्ट किया था, ठीक है, स्टोरी सुनाने के वे में। उसके बाद वो एक बहुत बड़े स्कूल पेपर में जो है उन्होंने प्रोजेक्ट में एक फनी वे में नैरेटिव स्टाइल में लिख दिया था, तो वहाँ से स्टार्ट हुआ था इनका ये। उसके बाद नेम ऑफ द रोज बड़ा सक्सेस रहा। Eco book become really popular, बहुत ज्यादा पॉपुलर हो जाती है। Even though some people stuff it might because it was hard to understand, ये कुछ हार्ड है उसके बावजूद भी सो, मतलब सोचते हैं कुछ लोग कि भैया ये हार्ड है, उसके बावजूद भी लोगों को पसंद आ रहा है। फिर कंक्लूजन क्या निकालते हैं कि Eco book was become, Eco book did well because people like read challenging things, कि भैया कुछ लोगों को किताब, कुछ नहीं बहुत लोगों को किताब इसलिए पसंद है क्योंकि लोगों को चैलेंजिंग चीजें पढ़ना बहुत पसंद है। सो इन द सीरियस बुक्स, बहुत सारी चीज दिखाती है कि भैया लोगों को सीरियस किताबें पढ़ना पसंद है, ठीक है, और उसके भी एक अलग जगह है। इतना छोटा चैप्टर है ये, जी हाँ, बस चैप्टर खत्म। आइए स्टार्ट करते हैं लास्ट चैप्टर गोइंग प्लेसेस। इसे थोड़ा सा बड़ा कर देते हैं लेकिन इजी वे में करने में। देखते हैं क्या चीज है भैया। सबसे पहला difference between Sophie and Jancy. Sophie and Jancy were classmates, Sophie Jancy classmates हैं और क्लोज फ्रेंड्स हैं। Since they would be completing school education, वो अपनी स्कूल एजुकेशन कंप्लीट ही करने वाले हैं। They belong to middle class family, middle class family से बिलोंग करते हैं। Both the girls were same age group, दोनों सेम एज ग्रुप की हैं। But Sophie was a fantasizing type of girl. Sophie जो एक ड्रामेबाज या फैंटासिंग टाइप ऑफ लड़की है। She had a big and beautiful dreams, उसके बहुत बड़े बड़े सपने हैं, ठीक है, और हैविंग अ बुटीक, उसका बुटीक हो, मैनेजर हो, फैशन डिजाइनर बने वो, इवन एन एक्ट्रेस, एक एक्ट्रेस भी बन सकती है वो। She never realise the hollowness, उसको कभी खालीपन खोखलापन रियलाइज ही नहीं हुआ, ठीक है, इसका अपने ड्रीम का that day, that day never came true, कभी सच नहीं होने वाले। लेकिन ऑन द अदर हैंड आप दूसरी तरफ देखो, Jancy was more practical, Jancy ज्यादा प्रैक्टिकल है and realistic type of girl, और एक रियलिस्टिक लड़की भी है। शी डिस्करेज सोफी, वो सोफी को डिस्करेज करती है फॉर एंटरटेनिंग सच ड्रीम, किस प्रकार के सपने मत देखा कर। एंड टोल्ड हर, कहती है टू बी सेंसिबल, सेंसिबल रहे और रियलिस्टिक रहे। शी विश, वो चाहती है that Sophie must not say such things, इस प्रकार की चीजें ना कहें, क्यों? Because the shop work required money, कि शॉप के काम के लिए पैसा चाहिए, and her father won't allow him, this. उसके फादर कभी अलाउ नहीं करेंगे। She knew that, वो जानती है both were earmarked for the biscuit factory, दोनों बिस्किट फैक्ट्री के लिए बने हैं। ये डिफरेंस है सोफी और जेंसी में। आगे बात करें her brother Geoff and meeting with Danny Casey. Geoff was working with a motorcycle part in another room. Geoff जो था मोटरसाइकिल पार्ट के साथ काम करता दूसरे रूम में। After coming back from home from school, sorry home from school, school से घर आने के बाद she look her brother Geoff, अपने भाई जॉफ को ढूंढती है। She told him, वो कहती है she met Danny Casey, कि मैं डैनी कैसी से मिली। डैनी कैसी एक बहुत बड़ा फुटबॉल प्लेयर था, तो फेंकने वाली बात है कि मैं डैनी कैसी से मिली, जैसे मैं शाहरुख खान से मिलके आया हूँ अभी अभी। आगे ही स्टार्टलेट जॉफ, वो जॉफ को चौंका देता है एंड ही टर्न, वो मुड़ता है एंड आस्क, पूछता है वेयर, कहाँ मिली। She told, कहती है that at Royce window, Royce window पे she was looking at the clothes, वो कपड़े ढूंढ रही थी या देख रही थी। ही केम, वो आता है, स्टूड बिसाइड हर, मेरे बगल में खड़ा हो जाता है। She took him to be Danny Casey, मुझसे डैनी कैसी के रूप में टुक कर लेती हूँ एंड that he confirm, और वो कंफर्म कर देता है वो है। In order to know the reality, reality जानने के लिए उसका भाई पूछता है how he look like, देखने में कैसा है। सोफी टोल्ड, सोफी कहती है that he had a green and gentle eyes, उसके बहुत ही ग्रीन और बहुत ही जेंटल आइज है। And he was not so tall as she think, वो इतना लंबा नहीं है जितना लंबा तुम सोचते थे। She, uh, she was going, he said, जैसे वो जाती वो कहता है if you, if you meet him next week, अगले तुम मुझसे अगले वीक मिलो, he would give him her an autograph then, तो मैं तुम्हें एक ऑटोग्राफ दे दूँगी। बट जॉफ इस बात पे विश्वास नहीं करता है। आगे सोफी की फैमिली की बात करें तो Sophie belong to lower middle class family, Sophie lower middle class family से बिलोंग करती है। Her father work hard for his living, उसके फादर जो है काफी हार्ड वर्क करते हैं और लेबर जो है उनके चेहरे से रिफ्लेक्ट होती है, which was ग्रीमी, जो गंदा सा है चेहरा उनका। And he goes to pub by his bicycle, और वो बाइसाइकिल से पब जाते हैं। आगे हर मदर वाज बेंट, उसकी मम्मी झुकी हुई है, एंड बैक गॉन क्रुक, उसकी कमर जो है टूट चुकी है with the burden of household work, घर के काम करते करते। हर ब्रदर जॉफ, उसका भाई Geoff work as an apprentice motor mechanic, एक मोटर मैकेनिक के रूप में अप्रेंटिस काम करता है, ठीक है। ही गो आउट डेली, वो डेली जाता है अपने काम के लिए far side of the city, शहर की दूसरी तरफ। Geoff was almost grow up, Geoff almost बढ़ चुका है, वो तीन साल बड़ा है और स्कूल पास करे हुए, ठीक है। He was youth, वो एक यूथ है, डिटरमिन्ड पर्सन है और बिकम द मैकेनिकल एक्सपर्ट, वो मैकेनिकल एक्सपर्ट बनना चाहता है, ठीक है। He enjoy doing his work silently, उसको चुपचाप काम करना पसंद है। बट जो बस Sophie was a dreamy girl, पर सोफी जो है ड्रीमी गर्ल है, डॉट डॉट डॉट, वही जो आपने फर्स्ट में लिखा था। क्या लिखा था आपने फर्स्ट में? ये लिखा था सोफी वॉज, ये चाहती है वही चाहती है, वो सब लिख देना है आपको, ठीक है जी। आगे लास्ट मीटिंग, आखिरी में वो क्या होता है कि भाई वो कहते हैं ना मैं डैनी कैसे मिलूँगी। अब क्या होता है, Sophie told her brother Geoff about the date for an autograph. जब वो बताती है कि भैया ऑटोग्राफ के लिए एक डेट है next week, so Sophie walk by the canal, तो कैनाल के सहारे जा रही होती है अलोंग द शेल्टर पाथ, छाया, छाया वाली जगह पे, मतलब पेड़ की छाया पड़ रही है तो वहाँ से जा रही है। It was the place, एक ऐसी जगह थी where she play in the childhood, जहाँ वो बचपन में खेला करती थी।
There was a wooden bench, जहाँ पे एक वुडन बेंच है, बीनीथ अ ट्री, एक पेड़ के नीचे। There lovers came sometimes, कई बार प्यार के जोड़े आया करते थे वहाँ पे। शी सेट डाउन, वहाँ बैठ जाती है ऑन द बेंच, बेंच पे टू वेट, वेट करने के लिए। It was now waiting for a while, कुछ समय इंतजार करने के बाद शी इमेजिन, वो इमेजिन करती है हिज कमिंग, कि वो आएगा, ये कमिंग है ना, his coming. She look along the canal, वो कैनाल की तरफ देखती है। आफ्टर सम टाइम्स, कुछ समय बाद शी बिगेन थिंकिंग, वो दोबारा सोचती है ही इज नॉट कमिंग, वो नहीं आएगा। There she sat wishing Danny Casey would came, वो चाहती है कि वो डैनी कैसी आए वहाँ पे, बट ही डिडंट कम, वो नहीं आता है। शी फेल्ट पेन, उसे दर्द महसूस होता है, ऑफ डाउट, ये डाउट जो उसके दिमाग में घूम रहा है। शी वॉच फॉर हिम, वो उसको देखती तो है, but there was no sign of him, पर कोई साइन नजर नहीं आता। Now he become, sorry she become sad, वो उदास हो जाती है, ठीक है। Thus the burden of sitting there, तो वहाँ बैठना उसके लिए उदास ले, उदास से भरा हुआ है, इसलिए इसका नाम क्या है, इसलिए इसका नाम है गोइंग प्लेसेस। आई गेस आपको क्लियर होगा। अगर ये कट रहा है लास्ट लाइन तो कोई दिक्कत नहीं है, आपको जो है पीडीएफ मिल जाएगी, ठीक है जी। Thank you, that's it, या दैट्स इट, चैप्टर खत्म बालको। आई होप आपको मजा आया होगा, और मेरे एफर्ट्स के लिए प्लीज लाइक वाइक कीजिएगा, और रात को मिलते हैं 9 बजे, तब तक के लिए जय हिंद, जय Bharat, bye bye, take care, bye. PDF कहाँ मिल जाएगी आपको? टेलीग्राम पे। Bye bye bye.